हेलो स्टूडेंट्स, आज स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर मेमोरी। इससे पहले बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर के दो लेक्चर जो चैनल पे हैं वो आप अच्छे से देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप डायरेक्टली जाके देख सकते हैं। और इस चैनल को प्लीज़ सभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी नई वीडियो आए वो आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर मेमोरी। कंप्यूटर मेमोरी क्या होता है? It is like a human brain. जो भी डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस हैं प्रोसेसिंग के लिए कंप्यूटर में दी जाती हैं वो कहाँ जाके स्टोर होती हैं? मेमोरी में जाके स्टोर होती हैं। और computer memory is a storage space जहाँ पे डेटा प्रोसेस किया जाता है और इंस्ट्रक्शन जो चाहिए होती हैं वो भी मीनवाइल स्टोर होती हैं। The memory is divided into large number of, देखो सेल्स बने होते हैं छोटे छोटे। देखो एक मान लो अगर एक घर है, घर में छोटे छोटे रूम्स हैं, वो क्या होते हैं, एक बड़ा घर को हम छोटे छोटे रूम्स में पार्टीशन कर देते हैं। उसी तरीके से मेमोरी की भी स्मॉल स्मॉल सेल्स में पार्टीशन की जाती है और ये स्मॉल स्मॉल रूम्स क्या कहलाते हैं, सेल्स कहलाते हैं। और हर एक सेल का एक यूनिक एड्रेस होता है। जैसे हम एक सिटी की बात करें, सिटी में बहुत सारे घर हैं, इन घरों को हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, अलग अलग एड्रेस होता है सबका, अलग अलग हाउस नंबर होता है। तो इन द सेम वे हर एक सेल का अपना एक हाउस नंबर यानी सेल नंबर होगा, यूनिक होगा, हर सेल का अपना एक यूनिक एड्रेस होगा। ठीक है, तो cell has a unique address which varies from zero, start from zero to M minus one. ठीक है, कहाँ से start, zero to maximum size M minus one हो सकता है और मिनिमम जीरो हो सकता है। ये इंडेक्स वेरी करता है zero to maximum size of the memory minus one. Next देखो, कंप्यूटर मेमोरी को हम डिवाइड करते हैं टू ब्रॉड कैटेगरी में, one is primary memory, other is the secondary memory. Primary memory आपकी वॉलेटाइल हो सकती है, नॉन वॉलेटाइल हो सकती है। Volatile is RAM, non volatile is ROM. Volatile आपको बताया था, जैसे ही पावर शट डाउन होती है तो वो डेटा लॉस हो जाता है। नॉन वॉलेटाइल में डेटा लॉस नहीं होता, वो डेटा को होल्ड करके रखती है चाहे आपकी लाइट चली जाए। ठीक है, तो memory on the behalf of space अगर हम बात करें तो रजिस्टर मेमोरी होती है, कैशे मेमोरी होती है, Primary Memory होती है एंड Secondary Memory होती है। ये अच्छे से चारों नेक्स्ट स्लाइड में आपको अच्छे से करवाऊंगी। देखो उससे पहले हम देखते हैं मेमोरी हिरार्की। मेमोरी हिरार्की में हम ये देखेंगे कि किस तरीके से कॉस्ट और साइज में, देखो अगर हम बात करें सबसे पहले मैग्नेटिक डिस्क, मैग्नेटिक टेप होती है, जो टेप होती है ना पहले जो चलती थी, जिनका टेप हम डालते थे, जैसे मैग्नेटिक, मैग्नेटिक टेप होती है उसको हम क्या होता है, टेप रिकॉर्डर होता था उसमें डालते थे, फिर वो प्ले करती थी। फिर ऑप्टिकल डिस्क आ गई जैसे सी डी, डी वी डी, फिर आ गई मेन मेमोरी, फिर आ गई कैशे मेमोरी एंड रजिस्टर्स। अब देखो जो ये इस तरीके से ट्रायंगल बनी हुई है, इसमें देखो क्या है, ये ट्रायंगल किस हिसाब से बनाई है, जो सबसे छोटा that is small in size, ये रजिस्टर हैं ये सबसे छोटे होते हैं, कैशे मेमोरी उससे बड़ी होती है, मेन मेमोरी उससे बड़ी होती है, मैग्नेटिक डिस्क उससे बड़ी होती है और मैग्नेटिक टेप इससे बड़ी होती है। यानी कि, अ, बड़ी इन द सेंस कि कितना अमाउंट ऑफ डेटा वो स्टोर करके रख सकती है। जैसे increase in capacity and access time की बात करें तो देखो ये एरो अप टू डाउन जाएगा इस तरीके से।
ठीक है, देखो ये डाउन ऐसे जा रहा है ना ये एरो, मतलब ये इंक्रीज कर रही है। रजिस्टर में सबसे कम डेटा आ सकता है, कैशे मेमोरी में उससे ज़्यादा, मेन मेमोरी में उससे ज़्यादा, मैग्नेटिक डिस्क में उससे ज़्यादा डेटा आ सकता है और मैग्नेटिक टेप में उससे ज़्यादा। अगर हम बात करें इसके कॉस्ट की, ठीक है, पर बिट कॉस्ट यानी कि एक बिट को स्टोर करने में कितना कॉस्ट लगेगा, वो इंक्रीज करता है नीचे से जब ऊपर की तरफ जाते हैं, यानी कि इसमें सबसे कम कॉस्ट लगेगा, मैग्नेटिक डिस्क में उससे ज़्यादा लगेगा, मेन मेमोरी में उससे ज़्यादा, कैशे मेमोरी उससे ज़्यादा, रजिस्टर में उससे ज़्यादा, यानी कि सबसे कॉस्टली रजिस्टर हो गया और फिर ये उससे चीप, उससे चीप, सबसे चीप क्या होगा, मैग्नेटिक टेप, यानी कि सबसे सस्ता मैग्नेटिक टेप और सबसे कॉस्टली रजिस्टर। ओके, अब देखो <clears throat> अगर हम बात करें रजिस्टर मेमोरी की, तो रजिस्टर मेमोरी जो होती है वो स्मॉलेस्ट होती है और फास्टेस्ट होती है। आपको बताया मैंने, देखा आपने ऊपर ट्रायंगल में जब हमने बनाया सबसे ऊपर हमारे पास क्या आता है, रजिस्टर। रजिस्टर में सबसे स्मॉलेस्ट है, सबसे फास्टेस्ट है। क्यों सबसे फास्टेस्ट है? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा क्लोज होता है सीपीयू में। जो होता है ना control unit, register and arithmetic and logic unit, जो अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट है इसमें प्रोसेसिंग होती है और डेटा कहाँ होता है, ये जो रजिस्टर में डेटा पड़ा होगा वो इसको बहुत ईजिली होगा लेना, क्योंकि ये बहुत पास है इसके। तो रजिस्टर सबसे फास्ट होते हैं, ये सीपीयू में ही लोकेटेड होते हैं और वेरी फ्रिक्वेंटली जो डेटा हम प्रोसेस करते हैं, जो इंस्ट्रक्शन करते हैं प्रोसेस, वो हम रजिस्टर में स्टोर करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखो कैशे मेमोरी। कैशे मेमोरी जो होती है ये स्मॉल इन साइज होती है but faster than main memory. Register से slow but faster than main memory. CPU can access it more quickly than primary memory. Primary memory देखो यहाँ पे सीपीयू है हमारा, यहाँ हमारी मेन मेमोरी है, ये सीपीयू है, ये मेन मेमोरी है। अब सीपीयू की और मेन मेमोरी में हम डेटा सेंड करते हैं, यहाँ से डेटा यहाँ जाता है प्रोसेसिंग के लिए एएलयू में। तो जो कैशे मेमोरी है ना, ये in between main memory and cache, uh, CPU है और ये फास्ट करेगा प्रोसेसिंग को। क्यों? जो इंस्ट्रक्शन बार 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 एग्जीक्यूट होती हैं उन्हें कैशे मेमोरी में रखा जाता है ताकि मेन मेमोरी से एक्सेस में ज़्यादा टाइम लगता है। इससे क्या होती है, आपकी स्पीड ऑफ सीपीयू काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। जो आपके सीपीयू है ना, सीपीयू की अगर वो कहें कि हम कि किसी, अ, मेन मेमोरी से एक्सेस करने में उसको एक मिनट लग रहा था या एक सेकंड लग रहा था, तो एक सेकंड का भी काफ़ी फ्रैक्शन में लगेगा अगर हमारे पास डेटा कैशे मेमोरी में होगा। तो ये काफ़ी फास्ट होती है मेन मेमोरी से। कैटेगराइज करें अगर हम primary memory, categorise memory को करें तो सबसे पहले Primary Memory है। Primary memory main memory of the computer होती है, इसको डायरेक्टली रीड और राइट कर सकते हैं सीपीयू। ठीक है, It is fixed on the motherboard of the computer. Primary memory को हम फिर डिवाइड करते हैं रैम एंड रोम में। किसमें? Random access memory and read only memory. ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या होती है और रीड ओनली मेमोरी क्या होती है? ये क्या होती है आपकी वॉलेटाइल और ये होती है नॉन वॉलेटाइल नेचर। देखते हैं अभी Primary Memory देखो रैंडम एक्सेस मेमोरी है, रैम is temporary memory, ये वॉलेटाइल टाइप की मेमोरी होती है, यानी जैसे ही पावर सप्लाई ऑफ होती है इसके कंटेंट ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाते हैं, लॉस्ट हो जाते हैं। ठीक है, the information stored in the memory is lost as the power supply of the computer is turned off. अगर हम बात करें रीड ओनली मेमोरी की, रीड ओनली मेमोरी में ऐसा नहीं होता है। रीड ओनली मेमोरी में हमारे पास डेटा है वो परमानेंट रहता है, होल्ड करके रखता है ये डेटा को, चाहे पावर स्विच ऑफ हो जाए। ठीक है, ये स्टार्टिंग इंस्ट्रक्शन ऑफ कंप्यूटर को होल्ड करके रखती है। ROM can not be overwritten, क्योंकि देखो नाम से पता चल रहा है ना, read only memory. Read only memory means it can be read only, इसको हम डिलीट नहीं कर सकते डेटा इसमें से, और इसको हम रीराइट नहीं कर सकते। ठीक है, ये रीड ओनली है only. It is also non volatile in nature. देखो रैम जो होती है वो क्या होती है, वॉलेटाइल इन नेचर। ओके, और जो रैम रोम है हमारी that is non volatile. Non volatile means permanent store करके रखती है, यानी कि होल्ड करके रखती है डेटा को। जैसे स्विच ऑफ होगा वो डेटा लॉस नहीं होगा, और जैसे कंप्यूटर स्विच ऑफ होता है रैम में डेटा आपका लॉस हो जाता है। फिर आता है Secondary Memory. Secondary Memory क्या होता है, ये परमानेंट टाइप की मेमोरी है। It is use to store the different program and information permanently. ये होल्ड करके रखता है इन्फॉर्मेशन को जब तक आप खुद उसको इरेज नहीं करते। ठीक है, इसमें फिर टाइप्स हैं आपके पास, hard disk, CD, DVD, pen drive, flash drive, ये आपकी टाइप्स हैं। वन बाय वन हम ये टाइप्स देखते हैं। सबसे पहले हार्ड डिस्क क्या होता है। हार्ड डिस्क जो होती है ना वो आपकी कंप्यूटर के अंदर ही होती है। उसकी कैपेसिटी जो होती है 200 जीबी से 3 टेराबाइट तक है। ये इसके यूनिट होते हैं गीगाबाइट, टेराबाइट मेमोरी के। जैसे सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है ना बिट, फिर आगे इसके एक्सटेंड करते जाते हैं हम ज़्यादा लार्ज कैपेसिटी में, जैसे हम, अ, जीबी है, टेराबाइट है, गीगाबाइट है, मेगाबाइट है, किलोबाइट है, ये सारे यूनिट्स आपको करवाऊंगी मैं। As it is fix inside the CPU, तो it is not easy to carry from one location to another या वन कंप्यूटर टू अनदर। बात करते हैं पोर्टेबिलिटी की, तो कंप्यूटर के अंदर ही है तो पूरा का पूरा कंप्यूटर हमें या तो उसे खोल के उसमें से हार्ड डिस्क को निकालना पड़ेगा, तो it is not easy to carry from one computer to another. Hard disk contain a number of metallic disc, जिसे हम बोलते हैं प्लेटर। ठीक है, ये मेटालिक डिस्क जो होती है इसमें वो इस पे जो ऊपर सरफेस होता है उसको प्लेटर बोलते हैं, और वो सरफेस होता है ना जो उसको सर्कल्स में डिवाइड करते हैं। फिर वो सर्कल्स जो होते हैं उनको हम ट्रैक बोलते हैं। उन ट्रैक्स को फिर फर्दर डिवाइड किया जाता है, छोटे-छोटे सेक्टर्स में डिवाइड किया जाता है ताकि उसको ईजिली मेंटेन किया जा सके। ठीक है, तो अब देखो इसको डायग्राम से समझते हैं हम।
हार्ड डिस्क है आपकी, हार्ड डिस्क में ये है जो ये प्लेटर है, ठीक है। तो इसमें देखो यहाँ पे इसका सेंटर होगा, कंसेंट्रिक सर्कल होते हैं, ये रीड राइटेबल हेड है, यहाँ से ये जो है इससे हम रीड राइट करते हैं। फ्लेक्सिबल कनेक्टर्स हैं जिससे कनेक्ट किया जाता है। ये देखो क्या होता है कि इसमें ये सर्कल की फॉर्म में बना हुआ है ना, ये सर्कल की फॉर्म में बना हुआ है। ये है आपके पहला आउटसाइड सर्कल, यानी कि ये हो गया ना एक, ये पूरा का पूरा एक ट्रैक हो गया, फिर अंदर ये ट्रैक हो गया, फिर ये ट्रैक हो गया। अब ट्रैक में क्या हुआ है, अब जैसे इसमें पार्टीशन की जाती है इस तरीके से, ये जो है ना बीच में, जैसे इसकी बात करूँ, ये एक आपका हो गया वन सेक्टर, ये हो गया दूसरा सेक्टर, ये हो गया तीसरा सेक्टर। इस तरीके से ये सेक्टर्स होते हैं, छोटे छोटे सेक्टर डिवाइड किए होते हैं, और ये पूरा का पूरा एक ट्रैक होता है। और पूरे के पूरे सरफेस की बात करें that is spindle, ठीक है। तो इस तरीके से हम स्पिंडल नहीं प्लेटर, तो ये प्लेटर है, प्लेटर को हमने डिवाइड कर दिया ट्रैक्स एंड सेक्टर्स में। फिर आता है आपका compact disc, that is CD. CD क्या होती है, थिन प्लास्टिक डिस्क होती है जो कि कोटेड विद मेटल होती है। इसमें रीड एंड राइट कर सकते हैं डेटा को, रीड एंड राइट। इसमें भी ना फिर आगे पार्ट्स आते हैं कि किसमें हम राइट कर सकते हैं, किसको सिर्फ रीड कर सकते हैं। इसकी कैपेसिटी जो होती है वो सेवन हंड्रेड एम बी तक होती है, और इसमें हम मूवी, टेक्स्ट, पिक्चर्स कुछ भी स्टोर करके रख सकते हैं। अब देखो कंपैक्ट डिस्क, इसके पार्ट्स देखो, C D ROM. C D ROM refer to the compact disc read only memory. Data और information is recorded at the time of manufacturing. जब इसको मैन्युफैक्चर करते हैं ना सी डी रोम को, उसी टाइम पे इसमें जो डेटा इस पे राइट कर दिया जाता है उस वही इसमें रिकॉर्डेड रहता है। C D ROM can not be use to record the fresh data by the computer. C D ROM जो होता है ना कंप्यूटर में, उसमें उसमें हम फ्रेश डेटा नहीं रिकॉर्ड कर सकते। At the time of manufacturing C D ROM जो उसमें डेटा डाल दिया जाता है वही उस पर रहता है। फिर है C D R. C D R is the short form of compact disc recordable. R stand for recordable. Data can be written on it once and can be read whenever required. इस पे एक बार डेटा स्टोर किया जाता है और बार-बार इसको जब भी रिक्वायर हो उससे इसको रीड किया जा सकता है। डेटा एक ही बार लिखा जाता है, उसको इरेज आप नहीं कर सकते। और सी डी आर डब्ल्यू क्या होता है, आर रीराइटेबल। आर मैंने री, डब्ल्यू मीन्स रीराइटेबल। देखो इससे समझ आ रहा है कि इसमें हम दोबारा दोबारा राइट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें C D, C D R W can be use to write information over and over again. पहले वाली इन्फॉर्मेशन इरेज करो नहीं डालो, पहले वाली इरेज करो नहीं डालो, ठीक है। तो सी डी आर डब्ल्यू को री, ये रीड राइटेबल, जैसे मतलब हम इसे रीड भी कर सकते हैं, इसमें से इरेज करके इस पर राइट भी कर सकते हैं। लेकिन सी डी आर है, इसको सिर्फ रीड कर सकते हैं, इसमें हम कुछ राइट नहीं कर सकते, ठीक है। फिर आता है आपका डीवीडी। डीवीडी क्या होता है, D for digital, V for versatile, D for disc. Digital versatile disc. ये ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है, ये भी जैसे सीडी आपका ऑप्टिकल डिस्क होता है ना, उसी तरीके से डीवीडी भी आपका ऑप्टिकल है डिवाइस। इसमें देखो उसकी तो 700 हंड्रेड एमबी तक डेटा हम सीडी में डाल सकते थे, लेकिन इसमें स्टोरेज कैपेसिटी उसके कंपैरिजन काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर हम बात करें सिंगल, इसमें भी जैसे single layer and double layer DVDs आती हैं। अगर सिंगल लेयर की बात करें तो उसमें 4.7 पॉइंट सेवन जीबी यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 5 जीबी डेटा आ जाता है, जो कि सिक्स टाइम्स है एक सिंपल सीडी से। अगर बात करें डबल लेयर की, डबल लेयर डीवीडी में हम seventeen point zero eight G B data डाल सकते हैं, जो कि 25 टाइम्स ग्रेटर है then a CD. CD की कैपेसिटी इसकी कंपैरिजन काफ़ी कम होती है। तो डी डीवीडी जो होती हैं वो सीडीज़ की तरह ही होती हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा डेटा स्टोर करके रखते हैं। तो अगर फुल लेंथ मूवी हमने स्टोर करनी है या हमने कोई आ, कोई ऐसा मतलब डेटा जो कि काफ़ी ज़्यादा है तो उसे स्टोर करने के लिए हम डीवीडीज़ यूज़ करते हैं, और स्मॉल अमाउंट ऑफ डेटा है तो उसको स्टोर करने के लिए हम सीडीज़ का यूज़ कर सकते हैं। फिर है flash drive. Flash drive pen drive जैसे होता है ना हमारा पेन ड्राइव, ये काफ़ी यूज़ किया जाता है आजकल। आप लोग सभी ने देखा ही होगा, पेन ड्राइव छोटा सा होता है, इसे हम क्या करते हैं, ये भी एक सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। It is an electronic memory device popularly popularly known as pen drive in which data can be stored permanently and erased when not needed. इसमें हम डेटा को जितनी बार मर्जी इसमें डेटा राइट भी कर सकते हैं, इससे अपलोड मतलब हम कंप्यूटर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पे डेटा को हमने लेके जाना है तो हम क्या करते हैं, एक कंप्यूटर से डेटा पेन ड्राइव में डालते हैं, फिर पेन ड्राइव को दूसरे कंप्यूटर से अटैच करके वहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। It is a portable storage device है, ईजिली हम कनेक्ट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं अपने सीपीयू के साथ इसको। इट्स कैपेसिटी इज़ वेरी, देखो इसके काफ़ी लार्ज, देखो छोटे छोटे पेन ड्राइव जैसे टू जी बी के भी आते हैं, फाइव जी बी के भी आते हैं, ठीक है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी नहीं, सोलह जी बी, आठ G B, two G B, two fifty six G B, two की पावर में होती है इनकी, फाइव जी बी का नहीं होता, two G B, four G B, eight G B, sixteen G B आपने यूज़ किए होंगे, थर्टी टू जी बी, तो ये maximum two fifty six G B तक इसकी कैपेसिटी वेरी करती है। फिर आता है blue ray disc. Blue ray disc क्या होती है, होती तो ये जैसे सी डी डी वी डी होती है ना हमारी, वैसे ही है, लेकिन इसमें क्या होता है ना, this is newly invented optical data storage है device which storage whose storage capacity क्या होती है, twenty five G B to two hundred G B vary करती है। It is mainly use to store the high quality sound and movie. जिस जैसे सी डी होती है, डी वी डी होती है, उसको बार बार चलाने से क्या होता है ना, स्क्रैचेस वगैरह आ जाते हैं, तो स्क्रैचेस वगैरह इसमें ब्लू रे में बहुत कम आते हैं क्योंकि ये काफ़ी रेजिस्टेंट होती है toward the scratches. That's why storing data on these is much safer than the C D and DVD. DVD और सीडी के कंपैरिजन काफ़ी सेफ होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखो मेमोरी यूनिट्स। अब देखो आपको मैं बताती हूँ कि मेमोरी यूनिट जैसे हर एक यूनिट को स्टोर करने के लिए हम स्मॉलेस्ट यूनिट की बात करें हर एक डेटा को स्टोर करने के लिए, जैसे ज़ीरो एंड वन है that is the smallest unit zero and one bit यानी कि एक बिट ज़ीरो एक बिट लेता है वन एक बिट लेता है स्टोर होने के लिए। तो data in the computer memory is represented by two digit zero and one आपको बताया था ना बाइनरी लैंग्वेज होती है। कंप्यूटर सिर्फ़ बाइनरी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है ज़ीरो और one on state and off state ठीक है? These two digits are called binary digit बोलते हैं इनको बिट्स बोलते हैं। Bit is the smallest unit of computer memory सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है। अब आते हैं इसके कॉम्बिनेशन अगर बाइनरी डिजिट की बात करें, जैसे फोर बिट्स का क्या होता है? फोर बिट्स का बन के बना होता है निब्बल। ज़ीरो एंड वन होता है आपकी बिट, सिंपल बिट होती हैं, ठीक है? फिर एट बिट्स के कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं बाइट। क्या बोलते हैं? बाइट। देखो, वन बाइट होता है eight bits. Eight bits means continuously हम एट बिट्स का कॉम्बिनेशन लिख सकते हैं। जैसे कि ये हो गया one two three four five six seven eight, यानी कि एट बिट्स के कॉम्बिनेशन से मिलके बनी होगी आपकी बाइट। ओके, अब देखो बाइट में इसके बाद अगर हम लार्ज अमाउंट ऑफ़ डेटा को हमने मेमोरी में स्टोर करना है तो उसके लिए यूनिट फिर आते हैं किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट, टेराबाइट, इस तरीके से, ठीक है। अब हम किलोबाइट की बात करें तो जैसे किलो होता है ना उसमें, अब इसमें ना सब कुछ टू की फॉर्म में होता है, बाइनरी को सब बाइनरी लैंग्वेज सपोर्ट करता है ना, तो हम हर कुछ ना टू की फॉर्म में होगा। जैसे हम जनरली अगर कहते हैं कि एक किलोग्राम कितने ग्राम के इक्वल होता है, हम मैथमेटिक्स में तो हम जैसे थाउजेंड का लेके चलते हैं ना फिगर, तो टू की पावर में हम सब जो वन थाउजेंड के क्लोज होता है वो वन ज़ीरो टू फोर होता है, होता है ना। तो हम इसको वन किलोबाइट क्या होगा, two raise to power ten bytes. Two raise to power ten means two को टेन टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो one zero two four bytes आ जाएगा, ठीक है। Kilo byte equal to one zero two four bytes. One mega byte, अगर देखो बाइट क्या होता है, बिट, बाइट्स को हम बिट्स में चेंज कर सकते हैं। वन मेगा बाइट, अब देखो one mega byte two raise to power ten kilo byte होता है। अब इसको बाइट में चेंज करना है तो two raise to power ten kilo byte है, किलो बाइट को हम क्या लिख सकते हैं, two raise to power ten into two raise to power ten bytes. तो क्या बन जाएगा, two raise to power twenty bytes. इसको हम लिख सकते हैं two raise to power twenty bytes, ठीक है। तो वन मेगा बाइट, वन मेगा बाइट है वो किसके इक्वल आ जाएगा, two raise to power twenty bytes के। नेक्स्ट देखो वन गीगाबाइट, वन गीगाबाइट को two raise to power ten M B लिखते हैं, तो two raise to power ten M B को क्या लिख सकते हो आप, two raise to power ten M B को फिर क्या लिख सकते हो, two raise to power ten K B, फिर two raise to power ten K B को two raise to power ten bytes लिख सकते हैं, ठीक है। तो वन गीगाबाइट क्या आ जाएगा, two raise to power thirty bytes. तो ये क्या आ जाएगा, two raise to power thirty bytes. ये क्या था, two raise to power twenty bytes.
और ये क्या था? Two raise to power ten bytes. तो one kilobyte equal to two raise to power ten byte, one megabyte equal to two raise to power twenty bytes, one gigabyte equal to two raise to power thirty bytes. इसी तरीके से वन टेराबाइट आ जाएगा two raise to power forty bytes. ये आपके होते हैं यूनिट्स मेमोरी को रिप्रेजेंट करने के लिए। सबसे छोटा यूनिट होता है आपका बिट। ठीक है, होप सो आपको अच्छे से समझ आया।